नमस्कार मित्रों, आज हम कहावतें कहानियों की, आज हम अपने चैनल पर एक कहानी सुनाएंगे जो कहावत पर आधारित होगी। ऐसा माना जाता है कि प्रत्येक कहावत के पीछे कोई ना कोई घटना या कथा मौजूद होती है, लेकिन बहुत कम लोगों को इसकी जानकारी रहती है। इस प्रकार की जानकारी हो जाने पर कहावतों के उपयोग में सरलता और सहजता रहती है। आज हम ऐसी ही एक कहावत, लोगों ने एक कहावत सुनी होगी, अंधेर नगरी चौपट राजा, टके सिर भाजी टके सिर खाजा। इस कहावत की कहानी क्या है वो आज हम मैं बताने जा रहा हूँ। एक बार की बात है कि काशी तीर्थ यात्रा की वापसी में एक गुरु और शिष्य किसी नगरी में पहुंचे। नाम उसका अंधेर नगरी था। शिष्य हैं जो बाजार में वस्तुएं खरीदने निकला तो वहां देखा कि हर चीज का एक समान ही भाव था। सब धान बाई बाईस पसेरी, भाजी भी लें तो भी टका सेर, मिठाई भी खरीदें तो भी टका सेर, काजू कतली खरीदें तो भी टका सेर। शिष्य और चीजें खरीदने के झंझट में क्यों पड़ता। शिष्य एक टके में बहुत सारे भाजा, बहुत सारी मिठाइयाँ खरीद कर लाया और बहुत खुश होकर अपने गुरुजी से बोला, गुरुजी यहाँ तो बड़े मजे आ रहे हैं, यहाँ सब चीज़ें खूब सस्ती हैं, सब टका सेर में मिल रही हैं। देखिए एक टका में ये मैं सेर भर काजू कतली ले आया, देखिए एक टका में ये सेर भर मैं खाजा ले आया। हम तो बस यहीं रहेंगे और अपने दिन हैं जो मस्ती से गुजारेंगे। छोड़िए तीर्थ यात्राओं का झंझट, ये सुख और कहाँ मिलेगा गुरुजी। उस शिष्य के जो गुरु थे वो बड़े समझदार थे। बोले, बच्चे इसका नाम ही अंधेर नगरी है, यहाँ रहना अच्छा नहीं है, जल्दी हमें भाग निकलना चाहिए यहाँ से। वैसे भी साधु का एक ठिकाने पर जमना अच्छा नहीं लगता है। कहा भी गया है कि साधु रमता भला पानी बहता भला। पर शिष्य को गुरु की बात समझ में नहीं आई। बोला, अपने राम तो यहाँ कुछ दिन जरूर रहेंगे। गुरु को शिष्य को अकेले छोड़कर जाना पड़ा। बोले, अच्छा रहो कुछ दिन और, जो होगा सो भुगतना। अब तक शिष्य अंधेर नगरी का सस्ता माल खा खा कर खूब मोटा ताजा हो गया था। उन्हीं दिनों की बात है कि एक खूनी को फांसी की सजा हुई थी। तो वो जो खूनी था वो बड़ा ही दुबला पतला था, फांसी का फंदा उसके गले में नहीं आ रहा था। इस समस्या से निजात पाने के लिए राजा ने कहा कि अपने अंधेर नगरी में जिसकी भी गर्दन मोटी हो उसे फांसी लगा दो। अंधेर नगरी ही तो ठहरी। हाकिम ने सिपाहियों को हुक्म दिया कि जो भी अपने को अंधेर नगरी में मिले हाकिम ने सिपाहियों को हुक्म दिया कि जो भी मोटा आदमी सामने मिल जाए, उसे फांसी के फंदे पर लटका दो। भाई ऐसा था, अंधेर नगरी थी तो एक खून के बदले में किसी न किसी को फांसी तो लगानी ही थी। इसकी हो या उसकी किसी की भी हो, जीव के बदले जीव। सिपाही मोटा व्यक्ति खोजने निकला तो मोटा शिष्य सामने मिल गया। वह हलवाई के यहाँ मिठाइयाँ खरीद रहा था। सिपाही उसको पकड़ करके राजा के दरबार में ले आया। गुरु को खबर लगी तो वो बेचारे दौड़े चले आए। सब बातें लोगों से मालूम की। एक बार तो उसके मन में आया कि इससे अपनी बेवकूफ़ी का फल भोगने दें, पर गुरु का हृदय बड़ा कोमल होता है। वो बड़े गुरु बड़े दयालु थे। सोचा जीता रहेगा तो आगे समझ में आ जाएगा। सिपाहियों के पास जाकर बोले, इस वक्त फांसी पर चढ़ने का हक तो मेरा है, मेरे शिष्य को फांसी पर मत चढ़ाओ। सब बोले, क्यों गुरु, क्यों? तो गुरुजी ने बताया कि इस वक्त कुछ घंटों के मुहूर्त में जो फांसी पर चढ़ेगा तो वो मरने वाला सीधा स्वर्ग जाएगा। शास्त्र में गुरु के पहले, शास्त्र में गुरु से पहले शिष्य को स्वर्ग जाने का अधिकार नहीं है। शिष्य गुरु की साल समझ गया और जोर से चिल्ला उठा, नहीं गुरुजी नहीं, मुझे पकड़ा है, गुरुजी फांसी पर चढ़ने का अधिकार मेरा है। वहां के लोगों के लिए यह एकदम नई बात हो गई कि दोनों फांसी पर चढ़ने के लिए तैयार। तो यह बात राजा के कानों तक पहुंची। राजा ने कह दी, राजा ने कहा कि यदि ऐसा मुहूर्त है तो सबसे पहले अधिकार तो राजा का होना चाहिए, क्योंकि राजा ही पद सबसे बड़ा होता है, उसके बाद क्रम में ऊंचे अधिकारियों का आता है। गुरु शिष्य बहुत चिल्लाए कि साधु के रहते स्वर्ग में जाने का किसी को अधिकार नहीं है और दूसरों को तो कदापि नहीं है, पर किसी एक ने गुरु की नहीं सुनी। सबसे पहले राजा और फिर एक एक करके मंत्री मंत्रीगण फांसी पर चढ़ गए। गुरु ने सोचा कि अब ज्यादा मनुष्य हत्या नहीं होनी चाहिए, तो अफसोस करते हुए बोले, अब तो स्वर्ग जाने का। तभी गुरु ने शिष्य के कान में कहा कि बेटे शिष्य, अब यहां से जल्दी से निकल भागना चाहिए। देख लिया ना तुमने अंधेर नगरी में कैसे बेवकूफ बसते हैं। तो वास्तव में वो कहावत अंधेर नगरी चौपट राजा की वही कहानी है, इस कहावत की कहानी है। आप लोगों को ये कहावत की कहानी कैसे लगी ज़रूर कमेंट करें और वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।